आज हमारे अनोखा किचन में बन रहा है डेसीनेट कोकोनट की बर्फ़ी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। आप सबको हैप्पी धनतेरस, हैप्पी दिवाली। माँ लक्ष्मी और कुबेर जी का कृपा आप सब भी बनाए रहे और हम पे भी बना रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। अगर आप सबको हमारी रेसिपी पसंद आती है, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर रेसिपी आप सबको मिलती रहे। हमें फेसबुक फेसबुक इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। आप अगर नए हैं हमारे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाने। गैस को ऑन करते हैं, कढ़ाई रखते हैं गैस पर। हम आधा लीटर दूध डाल रहे हैं। गैस को ऑन करते हैं, हाई फ्लेम पर गैस को रखे हैं। आधा लीटर दूध डाले कढ़ाई में, इसे अच्छी तरह से उबलने देते हैं ताकि दूध अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाए। आप हमारे बताए तरीके से बनाएँगे तो बहुत ही अच्छी बर्फ़ी बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनती है। और फटाफट बन के रेडी हो जाती है। देखिए इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे। देखिए अब इसी में मिल्क पाउडर डाल रहे हैं, चार पाँच चम्मच। नॉर्मल चम्मच है, खाना खाने वाला है, चम्मच से डाल रहे हैं। अब इसे अच्छी तरह से चलाएँगे ताकि मिल्क पाउडर डालें तो गुठलियाँ ना पड़े, क्योंकि दूध गर्म है। तो इसको अच्छी तरह से चला दे। और गैस को हम मीडियम पे कर दिए हैं। अब इसी में डालेंगे हम शक्कर। मीठे के अनुसार डालेंगे, ज़्यादा मीठा नहीं बनाएँगे, क्योंकि कोकोनट भी मीठा होता है और मिल्क पाउडर डाली वो भी थोड़ा मीठा होता है। इसलिए हम चार पाँच चम्मच शक्कर डाले हैं, आप अपने मीठे के हिसाब से डाल लीजिए। देखिए इसे अच्छी तरह से चला देते हैं। ऐसे थोड़ा सा और गाढ़ा होने देते हैं। इसी में थोड़ा सा येलो फ़ूड कलर डाल रहे हैं हम। देखिए अब इसी में डेसीनेट कोकोनट डाल दे रहे हैं हम। इसे नारियल का बुरादा कहते हैं। वज़न से एक सौ पचहत्तर ग्राम था। देखिए इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे। गैस को स्लो ही रखें, स्लो से मीडियम पे कर दें। देखिए इसे अच्छी तरह से चलाते रहेंगे, फटाक से बन के रेडी हो जाता है। अगर मीठा खाना हो घर में नहीं कुछ सामान हो ऐसा है, नारियल के बुरादा तो फटाक से बन के रेडी हो जाता है। देखिए हमारा रेडी हो गया, इसमें अब एक छोटा चम्मच घी डाल दे रहे हैं। अब इसे अच्छी तरह से चला दे रहे हैं। अब सेट करने लायक हो गया है हमारा नारियल का बुरादा की बर्फ़ी। देखिए इसे अच्छी तरह से चला देंगे। चलिए गैस को बंद करते हैं। इसे सेट करने के लिए निकाल लेते हैं, थाली लेते हैं, थोड़ा सा घी लगा दे रहे हैं उसमें। देखिए टिश्यू पेपर से हम लगा दिए हैं घी। अब इसमें सेट कर लेते हैं अपने बर्फ़ी हम।
देखिए बहुत ही थोड़ा दूध में मिल्क पाउडर डाला अगर ऑप्शनल है, मिल्क पाउडर नहीं डालेंगे तो आप दूध में भी बना सकती हैं। इससे इस तरह से बनाने से थोड़ा मावे का स्वाद आता है और बर्फ़ी बहुत स्वादिष्ट बनती है। हम फुल पैक दूध लिए थे। देखिए इसे अच्छे से सेट कर ले रहे हैं। तो आप सब भी बनाइए, खाइए और कमेंट कीजिए कि हमारी रेसिपी आप सबको कैसी लगती है। हमें सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। देखिए इसे थोड़ा सा ठोक दिए हैं कि सेट हो जाए। अब इसी पे थोड़ा चांदी का वर्क लगा दे रहे हैं ताकि बिल्कुल दुकान जैसे दिखेगा। लेकिन ये घर पे ही एकदम शुद्ध और फ्रेश बन के रेडी हो जाता है। तो त्योहारों का मौसम है तो आप सब ज़रूर बनाइए, खाइए दिवाली पे। इसे हम फ्रिज में 25 से 30 मिनट के लिए रख देंगे, जल्दी ये सेट हो जाएगा। नहीं अगर जल्दी नहीं है तो इसे आप बाहर छोड़ देंगे तो भी सेट हो जाएगा एक घंटे में। देखिए अब इसे हम काट लेते हैं। देखिए इसे अच्छी तरह से काट लेंगे। बिल्कुल इजी है, कोई भी बना सकता है इस तरह से बर्फ़ी। देखिए हम निकाल लेते हैं। इस तरह से बर्फ़ी को हम निकाल लेंगे। देखिए दूसरा भी निकाल लेते हैं। हम थोड़ा जल्दी से निकाल दिए हैं, अभी सेट नहीं हुआ अच्छी तरह से। देखिए हम तोड़ के आप सबको दिखा दे रहे हैं कितना मुलायम बर्फ़ी बना है, उतना ही खाने में भी स्वादिष्ट है।